हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और welcome है आपका मेरे चैनल Working Woman's Kitchen में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं छोला चना चाट की recipe, जो कि बहुत ही हेल्दी होती है और ये ऑयल फ्री भी रहेगी, तो आप इसे आसानी से रमज़ान में भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर छोले को ओवरनाइट सोक कर लिया था। ये हाफ़ के जी छोला है, इसको मैंने रात भर भिगो दिया था जिससे ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और अब जब हम लोग इसको पकाएंगे तो ये आसानी से जल्दी से पक जाएगा। तो जितना इसका Water है उसको स्ट्रेन कर लेना है और छोलों को हम लोग प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये वाइट छोला लिया है मैंने और इसके बाद अब इसको हम लोग जब प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे, इसमें पानी डाल के इसको हमें सिंपल बॉईल करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो जितना छोले का लेवल हो उससे आप थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी रखें ताकि ये आसानी से बॉईल हो सके। और इसमें बस आप नमक ऐड कर दीजिए। नमक ऐड करने के बाद आप ज़रा सा सोडा अगर चाहते हैं तो वन फोर टी स्पून के करीब ऐड कर दीजिए, जिससे ये छोले और भी ज़्यादा सॉफ्ट पकेंगे। बस अब इनको तीन से चार विसल आने तक के पका लेना है। इसको मैं चढ़ा देती हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए छोले पक चुके हैं। मैंने जितना इसका एक्स्ट्रा Water था वो सारा स्ट्रेन कर लिया है। अब इनको आप चाट बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं सिंपल सी चाट बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने देखिए पहले एक कटोरी बोल में छोला डाल दिया है। अब इसके बाद इसमें मैं ऊपर से प्लेन दही ऐड कर रही हूँ, मीठा वाला दही ऐड कर रही हूँ, मतलब ये खट्टा वाला दही नहीं है। इसकी एक लेयर बना देनी है। उसके बाद ये फिर मैं ऐड कर दूँगी इसमें इमली की चटनी, जो बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है। तो इसको भी मैंने ऐड कर दिया है। ये मीठी चटनी हम लोग बोलते हैं इसको, और इसकी recipe मेरे चैनल पे डली है, आप चाहें तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं। थोड़ा सा नमक मैंने ऊपर से इसमें ऐड कर दिया है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे ऐड कर सकते हैं। साथ ही में अब ऊपर से मैं इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च ऐड कर दे रही हूँ टेस्ट के लिए, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर ऐड कर दीजिए आप इसमें। फिर इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा इसमें ऐड कर रही हूँ क्रंचीनेस के लिए papdi. ये टोटली optional है, अगर आप बिल्कुल भी ऑयली नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसे मत ऐड करिए। बस ये मैं फ्लेवर इन्हेंस करने के लिए इसको ऐड कर रही हूँ कि इससे टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। फिर इसके बाद एक बार फिर से छोले की लेयर लगा देनी है आपको और सेम वही प्रोसेस करना है आपको कि पहले दही की लेयर लगानी है। दही से आप इसको अच्छे से कवर कर दीजिए। इसमें जितना ज़्यादा दही डला रहेगा उतना ही अच्छा टेस्टी ये छोला लगता है। तो ये चाट बहुत ही टेस्टी बनती है और ये छोला हेल्दी भी बहुत होता है। आपको प्रोटीन के लिए भी आप इस छोले को यूज़ कर सकते हैं। तो आपको सेम जैसे फर्स्ट प्रोसेस हम लोगों ने करी थी, सेकेंड लेयर में भी सेम वही प्रोसेस करेंगे कि मैंने चटनी इसमें डाल दी है। ऊपर से मैं इसमें थोड़ी सी चॉप की हुई प्याज रखी उसको ऐड कर दे रही हूँ और थोड़े से टमाटर कट करके रखे हैं उन्हें डाल दे रही हूँ। साथ में थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल दूँगी टेस्ट के लिए।
तो थोड़ा सा ये स्पाइसी भी हो जाएगा। आप वेजीज़ और भी अगर इसमें ऐड करना चाहते हैं, जैसे क्यूकम्बर है, कैरेट है, या जो भी आप ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं। ऊपर से थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च और मैंने ऐड कर दिया है इसमें, और थोड़ा सा सेम चाट मसाला और ज़ीरा पाउडर भी मैं इसमें डाल दूँगी। चाट मसाला मैंने फर्स्ट लेयर में नहीं डाला था, आप चाहें तो उसमें भी ऐड कर सकते हैं। और लास्ट में फिर वही पापड़ी डाल के और अब इसको मैं सर्व कर सकती हूँ। ऊपर से आप इसमें धनिया डाल दीजिए गार्निश करने के लिए। तो ये टेस्टी सी, बहुत ही यमी सी चाट, बहुत ही हेल्दी चाट बन के तैयार हो गई है। तो आप चाहें तो इसे रमज़ान में भी ज़रूर बनाएं, क्योंकि ये ऑयल फ्री चाट है और आपके कम टाइम में बहुत जल्दी बनने वाली चाट है। आप छोले को बॉईल करके रखे रहें और जब चाहें आप इसे बना सकती हैं। तो अगर आपको कुछ क्विक एंड हेल्दी खाना हो तो उसके लिए आपके ये बेस्ट रेसिपी है। तो इस रमज़ान में आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें। Thank you for watching this video.